हेलो एवरीवन, दोस्तों हमारे सामने ये Nifty बैंक का चार्ट ओपन है। आज हम समझेंगे कि कल से Nifty बैंक और Nifty 50 में मेरा व्यक्तिगत विचार क्या है, मार्केट में क्या अप एंड डाउन मूवमेंट हमको देखने को मिल सकते हैं, वो आपको मैं बताने वाला हूं। दोस्तों अभी जैसे कि डेली के टाइम फ्रेम पर तो हमको कुछ भी क्लियर नहीं हो पा रहा है। एक यहाँ पर एक डेली का डिमांड जोन है, एक ग्रीन कैंडल है, तीन ये बेस कैंडल है और ग्रीन कैंडल है। मतलब कहीं ना कहीं ये rally base rally demand zone है। जहां भी मार्केट ने Nifty ने प्रॉपर हिट नहीं किया उसके पहले एक बहुत बड़ा खेल हो चुका है। देखेंगे हम बड़े टाइम फ्रेम पर जाते हैं, हम डेली से बड़े पर हम जा रहे हैं वीकली पर। आप देखेंगे वीकली के टाइम फ्रेम पर, जी हाँ, यहां पर एक सप्लाई जोन है, एक एक ग्रीन कैंडल है, दोनों ये है बेस कैंडल, फिर एक रेड कैंडल, फिर एक रेड कैंडल। कहीं ना कहीं ये रैली बेस ड्रॉप का ये बेहतरीन सप्लाई जोन है, क्योंकि टाइम फ्रेम भी तो बड़ा है। अगर इसकी आप मार्किंग कर देते हैं, ये रही प्रॉक्सिमल लाइन और ये हमारी दोस्तों डिस्टल लाइन। हम देख रहे हैं Nifty बैंक अभी जाकर के इसने वीकली के सप्लाई जोन को हिट कर दिया है। और बड़ी बात है, आप लोग को ध्यान होगा, हम लोग इसी ग्रीन कैंडल के बॉटम पर बनाए पोजीशन और 48,000, जिसका हमें बहुत बेसब्री से था, 48,000 का हमने टारगेट लिया। उसकी कोई और वजह नहीं थी, बस एक वजह थी कि 48,000 पे क्या है, सप्लाई जोन है। हाँ, एक बात मैं क्लियर कर देना चाहता हूं वीडियो में ही आप लोगों को कि हम जब demand and supply zone theory पढ़ रहे हैं तो हम क्या पढ़ रहे हैं, ये पढ़ रहे हैं कि डिमांड जोन थ्योरी ये कहती है कि जब कोई index हो या हमारा कोई स्टॉक है, अगर वो डिमांड जोन को हिट कर रहा है तो वहां से प्राइस ऊपर जानी चाहिए, ठीक है। और अगर कोई स्टॉक या index किसी सप्लाई जोन को हिट कर रहा तो सप्लाई जोन थ्योरी कहती है वहां से प्राइस डाउन आनी चाहिए। बाकी डिपेंड करता है कि वो आपका जोन कितना पावरफुल है, ठीक है। अब हम देख रहे हैं Nifty बैंक ने वीकली के सप्लाई जोन को हिट किया है। ये जो हमको एक डेली का मिल रहा सप्लाई जोन, मैं बताता हूं इसकी मैं बात कर रहा हूं, मैं उसकी मार्किंग भी एक अलग लाइन से कर देता हूं। इसको मैं कर देता हूं थोड़ा सा डार्क ब्लू कर देता हूं, ठीक है। ये हो गया मार्किंग, ये ग्रीन कैंडल है, उसके बाद ये बेस कैंडल है, मैं इसकी अलग मार्किंग, मतलब कि वही जो index में पढ़ते नहीं है कि बड़े टाइम फ्रेम के साथ में छोटे टाइम फ्रेम का सपोर्ट, तो कहीं ना कहीं ये जो डेली के टाइम फ्रेम पर एक ग्रीन कैंडल है, एक बेस कैंडल है और ये गैप के साथ में बेस कैंडल है। हमने कहा था गैप डाउन के साथ में बेस कैंडल है, उसको हम एक बिग रेड कैंडल कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। तो रैली बेस ड्रॉप का supply zone daily time frame पर है, वो वीकली में कोइंसाइड है। आप देखेंगे कहीं ना कहीं Nifty बैंक ने उसी डेली के सप्लाई जोन को हिट किया है जो टोटल वीकली के सप्लाई जोन के एकदम इंटरमीडिएट एरिया में है, ठीक है। देखिए हिट किया और एक रेड कैंडल आ भी गई। तो अब क्या हम इस डेली के डिमांड को ट्रेड करें? देखिए मार्केट में सारी चीजें डिसाइड हो पाती हैं लाइव प्राइसिंग देखने के बाद में, क्योंकि इंडेक्स में तो प्राइसिंग पंद्रह मिनट में बहुत ही पूरा ही बदल सकता है। तो अभी के सिचुएशन से अगर बात करते हैं तो हम अगर वन आवर के टाइम फ्रेम पर जाते हैं तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर हम जा रहे हैं तो यहाँ पर एक बहुत अच्छा डिमांड जोन इसको तब कहते हैं जब एक प्रॉपर स्ट्रक्चर होता। इसमें क्या हुआ, रैली और तीन बेस और रैली। अभी तक हम डिमांड क्या पढ़ते थे कि जहाँ पे बेस कैंडलें बनती थी उसके बाद जो अगली आती थी ग्रीन कैंडल ऑलमोस्ट उसी बेस कैंडल के ऊपर से ओपन हो जाती थी। इसमें जो लेगआउट कैंडल है गैप डाउन ओपन हो जा रही है, ठीक है। तो पहले मैं इन फालतू जो थोड़ी सी लाइनें हो गई इनको करता हूं डिलीट, ठीक है। अगर मैं इस डिमांड की मार्किंग करूं तो कहीं ना कहीं ग्रीन कैंडल है तो रैली, तीन बेस रैली, ये रैली बेस रैली का डिमांड जोन है, लेकिन इसमें हम थोड़ा सा प्राइस के साथ में चेंज करने वाले हैं। वैसे तो रूल यह है कि जो सबसे ऊपर की बेस कैंडल है वहां से प्रॉक्सिमल लाइन और बेस कैंडल और लेगआउट कैंडल में जिसकी बिग सबसे नीचे है वहां से डिस्टेंस ड्रा करते हैं। लेकिन क्या यह सही मार्किंग आपको लग रही है? आप खुद सोचिए, नहीं, कुछ अलग है ये। इसलिए मैं खुद कह रहा हूं कि नहीं भैया ये मार्किंग ठीक नहीं लग रही है, ये प्रॉक्सिमल लाइन इतना ऊपर हो जा रही है, फिर लेग आउट बहुत डाउन आ रही है, तो मैं इसलिए इस प्रॉक्सिमल खड़ा हूं। मतलब एक तरह से कह सकते हैं जो हमारी डिजिटल लाइन है लगभग सैंतालीस हजार चार सौ चौवालीस, मोटा मोटा मान लीजिए तो सैंतालीस हजार चार सौ पचास मान लीजिए। Nifty बैंक के लिए सैंतालीस हजार चार सौ पचास का सैंतालीस हजार पांच सौ ही मान सकते हैं, उसमें चालीस पचास पॉइंट का कोई मतलब नहीं होता, इतना उसमें फ्लक्चुएशन पांच मिनट में हो जाता है, ठीक है। मतलब सैंतालीस हजार चार सौ पचास के आसपास ही वो एक सपोर्ट एरिया दिख रही है, ठीक है, कि जहां पर Nifty बैंक अगेन आके थोड़ा सपोर्ट यहां पर ले सकती है, ठीक है। उसके बाद तो हमारे पास में वन आवर के टाइम फ्रेम पर जब हम देखते हैं तो और भी डिमांड जो हमारे पास में रेडी है, बन के रखे हुए हैं, ठीक है। जैसे कि हमारा एक ये डिमांड जो है रैली बेस रैली, मैं इसकी बात कर रहा हूं, जो कि कहां पड़ रहा हमारा ये सैंतालीस हजार दो, मतलब मोटा मोटा सैंतालीस हजार, फिर उसके नीचे भी डिमांड जोन है, ठीक है, उसकी मार्किंग नहीं करते हैं। बाकी ये डिमांड जोन तो मुझे काफी स्ट्रॉन्ग लग रहा है, जो ये वाला डिमांड जोन, नीचे वाला डिमांड जोन जो है कहाँ पे है, छियालीस हजार सात सौ चौबीस के आसपास जो डिमांड जोन, ठीक है, ये बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहा है। मतलब कि अभी अगर मैं इसके पूरे कंक्लूजन की बात करता हूं तो Nifty बैंक में जो अभी मैं ऊपर से लाइन ड्रा किया कहां पर है, सैंतालीस हजार चार सौ पचास पर, ठीक है, यही है। और Nifty बैंक की अभी क्लोजिंग कहाँ हुई है, सैंतालीस हजार आठ सौ पैंतीस, सैंतालीस हजार आठ सौ पैंतीस, सैंतालीस हजार चार सौ चार सौ चौवालीस, ठीक है। मतलब मोटा मोटा ऑलमोस्ट हम कहते हैं चार सौ पॉइंट का अभी हमको दोस्तों जो मुझे है, जो मेरा व्यक्तिगत विचार है, मुझे अभी लगभग इसमें Bank Nifty में चार सौ पॉइंट ना सही तो साढ़े तीन सौ पॉइंट का तो करेक्शन हमको दोस्तों देखने को मिल सकता है।
ठीक है, क्योंकि मार्केट वीकली के सप्लाई जोन से आ रही है। और फिर ये जो सैंतालीस हजार चार सौ चौवालीस का सपोर्ट लेवल है, हम इसको ये नहीं मान सकते हैं कि बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि प्राइस वीकली के सप्लाई जोन को हिट करके आ रही है। तो उस समय इसको हिट करने के बाद में अगला उसका क्या होता है रिएक्शन, क्या, क्या प्राइस बनता है, क्या वो प्राइस हमको बता पाता है कि नहीं भैया अगली गिरावट सैंतालीस हजार तक भी आ सकती है। ये चीज तो हम लाइव प्राइस को देखने के बाद डिसाइड कर पाएंगे। और उन सब चीजों को मैं लाइव मार्केट में टेलीग्राम पर अपडेट कर देता हूं कि मेरा trading प्लान क्या चल रहा है या मेरा विचार क्या है मार्केट को लेकर के। फिलहाल अभी का जो है वही है कि अभी Nifty में मोटा मोटा हमको लगभग 400 पॉइंट का करेक्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि मार्केट ने वीकली के सप्लाई को हिट कर दिया है। और कोई बड़ी बात नहीं है, यहाँ पर तो अभी आने देंगे पहले प्राइस को, उसके बाद लेंगे डिसीजन। बाकी सैंतालीस हजार भी कोई Nifty बैंक के लिए बहुत मुश्किल नहीं है कि इसको हिट ना कर जाए, ठीक है। लेकिन फिलहाल के लिए सैंतालीस हजार चार सौ तो मुझे आता हुआ दोस्तों Nifty बैंक दिख रहा है, ठीक है। हम आते हैं Nifty फिफ्टी में, ठीक है, हम इसको देखते हैं। हाँ, मैं कह सकता हूं कि Nifty फिफ्टी Nifty बैंक के कंपेयर में अब ज्यादा स्ट्रांग लग रही है, लेकिन जब दोनों भाई भाई हैं तो एक चीज सप्लाई जोन में जब पहुंच गई है और मुझे लग रहा है कि Nifty बैंक थोड़ा डाउन आ सकती है, तो मैं Nifty फिफ्टी में अननेसेसरी लॉन्ग साइड का कोई ट्रेड कर लूं और मैं फंस जाऊं या मेरा लॉस हो जाए तो रिस्क क्यों लूं भाई। बहुत ज्यादा क्या होगा, एंट्री हमारी मिस हो जाएगी। एंट्री मिस हुई है ना, लॉस तो नहीं हुआ ना, ठीक है। हम हफ्ते में लगभग Nifty Bank Nifty में हम लोग लगभग तीन से चार ट्रेड निकाल लेते हैं, तो कोई जरूरी है कि मंडे टू फ्राइडे रोज हम दो दो ट्रेड निकालें? नहीं, ये मौका नहीं। तो इसलिए स्ट्रांग है, लेकिन Nifty बैंक की वजह से Nifty फिफ्टी में मैं अब यहां से लॉन्ग नहीं हो सकता हूं। यहां से अगर लॉन्ग में हो भी गया मान लीजिए, कल को भागने लगे Nifty फिफ्टी, तो हम stop loss क्या रखेंगे, क्या रखेंगे, यहां रखेंगे? नहीं जी, इतना लंबा stop loss नहीं होता है। तो वही हाल ये भी है कि Nifty फिफ्टी में अगर मैं वन आवर के, हाँ बता देता हूँ, ये वीकली में कुछ नहीं है, इसे बता रहा हूँ, ऑल टाइम है पास में, वीकली में कुछ नहीं Nifty में, देखिए ऑल टाइम है ये कुछ नहीं वीकली में, ठीक है, इसलिए मैं इसमें सिर्फ डेली जा रहा हूँ। तो डेली के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर एक डिमांड जोन है, ठीक है, लेकिन उतना क्लियर नहीं दिख रहा डिमांड जोन, तो इसलिए वन आवर पे मैं जा रहा हूँ, ठीक है। तो Nifty फिफ्टी में अगर आप जाते हैं वन आवर के टाइम फ्रेम पर, तो यह इस एरिया में हमको डिमांड जोन यहाँ पर दिख रहा है। मैं इसकी मार्किंग कर देता हूँ, बिग टू बिग मार्क करता हूँ, तो ये रही प्रॉक्सिमल लाइन और नीचे ये रही डिस्टल लाइन, ठीक है। ये लगभग एक ड्रॉप बेस रैली टाइप का डिमांड जोन है, ठीक है, मतलब बाईस हजार तीन सौ एक, मतलब बाईस हजार तीन सौ, ठीक है। अगला डिमांड जोन हमको जो Nifty फिफ्टी दिख रहा है वो बाईस हजार तीन सौ पे दिख रहा है। अभी क्लोजिंग कहाँ है Nifty फिफ्टी की, हमारी हमारी जो अभी Nifty फिफ्टी की क्लोजिंग है वो बाईस हजार चार सौ तिरानवे, मतलब बाईस हजार पांच सौ मान लीजिए मोटा मोटा। तो हम कह सकते हैं कि अगर वहां से Nifty बैंक डाउन आती है तो उसकी वजह से जो अगला डिमांड जोन पड़ रहा है Nifty फिफ्टी में वो बाईस हजार तीन सौ के पहले कोई demand zone small time frame में नहीं है। तो हो सकता है Nifty फिफ्टी हमको यहां से लगभग दो सौ पॉइंट के आसपास का करेक्शन देखने को मिल जाए।
ठीक है। उसके बाद नीचे तो बैक टू बैक डिमांड जो है बेहतर से बेहतर, इसका डिस्कशन तब करेंगे जब मार्केट वहां पर पहुंचेगी, ठीक है। ओवरऑल दोस्तों मेरा बताना मतलब है कि जो Nifty फिफ्टी Nifty बैंक हो, Nifty बैंक ने सप्लाई जोन को हिट किया है, तो वहां से सप्लाई थ्योरी हिसाब से मार्केट डाउन आ सकती है, Nifty बैंक डाउन आ सकती है। Nifty बैंक के डाउन आने से उसका इफेक्ट Nifty फिफ्टी पर भी पड़ सकता है, इसलिए Nifty फिफ्टी डाउन आ सकती है, ठीक है। हाँ, Nifty फिफ्टी Nifty बैंक के कंपेयर में थोड़ा स्ट्रांग है, कोई बात नहीं है, लेकिन ये चीजें लाइव मार्केट में कल मंडे को देखने के बाद ही कर सकते हैं। अगर कोई मेरा व्यक्तिगत विचार हुए तब तो मैं भैया अभी थोड़ा सा इसको ऑब्जर्व करने वाला हूं, ठीक है। कम से कम Nifty फिफ्टी में बाईस हजार तीन सौ तक, ठीक है, और जो Nifty बैंक बताया वो लेवल तक, ठीक है। बाकी दोस्तों वीडियो लास्ट में वही एक चीज, मैं जो भी आपको किसी index stock का जो भी लेवल शेयर करता हूं या जो उस पर मैं अपना एनालिसिस करता हूं, वो सिर्फ और सिर्फ मेरा पर्सनल व्यक्ति विचार है जो गलत भी हो सकता है, ठीक है। आप हमारे बताए गए लेवल्स को कोई से recommendation या टिप्स ना समझें, हमेशा रखें मार्केट में कोई भी पोजीशन बनाने के लिए आप अपने खुद के एनालिसिस जरूर करें। Thank you.